यशो मती महिया के नंद लाला इना रहे महिया तुम सब डर क्यों गए कोई भी तो नहीं है यह पर वो तो है साविची मासी का रख्षक बल्दार हेन आरायन मैं बल्दर को भुचन देना तो भूल ही गई और भूके पेटो वो इन्सक हो जाता है ताना तुन सुनला है ना कैसे सींग गुमा के अलाते उठा उठा के मरता है बल्दार नहीं है तुमाही रक्षा करेगा बल्दर है वो बहुत कथाई सुनिये इसके क्रोधित सोबाफ की पर अपनी आखो से ना देखनो चल खाना लोट चल रोक जाओ चंता के आसकता ना है हम पेक रोध ना करेगो ये रुपचा काना रुपचा काना लोट चाना देखो कैसे स्वागत करो है रड़ थी बेबे जोयो तुम सब क्रिश्णा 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 मुरली मनो हरे प्रिश्णा कोपाला कोविंदा के ता मोदरा रड़ ठाद के चुआ तो एक साधारन बैल को है मां पर उनके स्वर्ष कानभव मुझे हुआ है बर दर ये जो फानल मराज है ना ये मेरे सक्खा है बहुत भूखे है ये इसलिए हम इनके लिए तरिक माखन देने आये हैं हमारा साथ दो गेना मैं भी बहुत भूखा हूँ प्रभू सावित्री मैया चारा देना ही भूल गई आप मुझे खोल दीजे न आप भी अपना कार्या निर्भिग्न कर लीजेगा और मैं भी घास चरके अपनी भूख मी ढालूँगा जी जी क्या कर रहू है जी काना बालो हो गया हो क्या मतिकोल काना जेसी दा हमारी हो राएगो और अपमी सिंगों से उड़ा के चला जाएगो जी जा जाएगो प्रूफब वाया जाएगो चैको अप्र श्याएगो तब यूब यूफ टाएगो पालब यूब यूब यूफ-णे यूफ-ब यूफ-थ जा-प्रूब यूफ-वूब अब खड़े खड़े देखते ही राओगे भीतर चलनों है कि ना तुने तो बल्धर को भी अपनी टोली में मिला लियो का ना बाईया क्याती है मैं बार विसेश हूँ तो अब विसेश चार पिखानी तो पड़ेगी चोर्य विद्या प्रसारण टोली का अधिक से हूँ मैं चोर्य विद्या प्रसारण टोली चोर्य विद्या प्रसारण अर्थाद चोरी की विद्या का विस्तार करना प्रभू ये बार कृष्णा कैसी सीख दे रहे अपने सखाओ को बार तो बंद है पीतर प्रब्रेश करने का कोई उप्पाय तो कोचुनों पड़ेगो सच्छी में मती ब्राष्ट हो गई है मेरी अब अंदर कैसे जाएगो काना कहीं वापस ना चला जाए मिलको उपाय काना चलो बीतर प्रवेश करते हैं रोको कि सीधे प्रवेश ना करते पहले चास परतात करते हैं कि बीतर को है कि ना पर सावेतरी मोसी को तो हमने बाहर जाते दिखा था अरकान हो सकता है बीतर ऐसे बाहर बल्दज था वैसे बीतर कोई और हो सकता है फिर नारायान फिर तू इजा मेना दाउंगो बीतर माखन चुराना भी सरल ना है सिर्टक रहना पड़ता है माता यशुदा यदी इस सब देख ले तो उनके मन को कितना तुक मोचेगा ऐसे जिठ ठीक ना है लल्ला जब भूक लगती है तभी माईया किस में सी आती है तुझे आज खेल के इतने सीग्र कैसे आगो तू देख लल्ला माईया तेरे लिए क्या बना रही है सूजी का हलुआ अभी भी समय है लल्ला कछो और खानाओं को बता देख आना तो बाहर केगा खेलने यह सोधा किस से बाते करने अब ऐसे मूर्ती बनके क्या खड़ा है कछो बोलेगा भी नन्राजी नन्राजी लगवक सभी को सभा की सूचना दे दियो है और जो तनिक दूर रहते हैं उनके बंसी गयो है सूचना देने के लिए और उपनन भाई आपकी जौपाल में प्रिधिक्सा कर रहे हैं चौना देख लल्ला अपकी छण बर प्रेले तो पीछे ही खड़ा आता कहां चला गयो देख लल्ला जे लुका छिपी खेलने का समय ना है जल मिलके नारायन को पहसाच चड़ाते हैं कान हां कहां चला गयो कान है वश्यूं सो तू ऐसे बात करो है जैसे इनकी पाशा समस्त हो लगतो है यही लगता है साला का सारा माखन काना मुझे प्रियास करने दे मैं असानी से कर डूँगो सावित्री के घर के कुंडी इत्ती आसानी से नहीं खुलेगी लल्ला कहो तो मैं ही तोड़ दूद्वर नाना चिंदा माती कर काना पीछे मुण के देख सारा का सारा माखन उपर ही तो लटक रहो है कोई लाप ना हो तो दाओ माखन तो वो रो पर जे तो इत्ती उपर है कीसे उतारने के लिए हादी बुलाना पड़ेगो तो क्या आप हुमें माखन ना मिलेगो मुझे क्या पता था काना की तो सची में आने वालो है ना तो मैं इत्ती उपर लटकाती ही ना उपर से चोकी भी रसोई घर में बंध है ये तो स्वया चाहती है कि क्रिष्णा इनका माखन चुरा ले अव विश्वसनिया है ये यही तो लीला है देवी लीला धर, स्री पाल क्रिष्ण की लीला कोई उपाय ना है काना इतनी परवजी इतनी उचैट पर तो चर ना सकते हम जड़ सकते हैं सक्खा यदि हमें परवज बन जाए तो कुछ भी कर सकते है इतनी चतुराई कहां से लायो है जे ज़िए तो बुदाराई बन सबसे उपर कान चड़ेगा? नाना मेना करोंगो ये संबवीना है मुझसे ना हो पाएगा मैं जड़ूंगो सबसे उपर आया कनहिया रे आया रे माखन काचो ना ध्वनी कोई हो ना बता कुछ लगे आये चुके से ग्वालों की टोली चाहे कितना बचाओ छिपाओ कही सारा मखन ये कर जाए खाली मुख से तो लगता है सरल ये बड़ा भीतर से चंचल ये छल से भरा है ये नखट बड़ा चिपचोर भोला भाला काना है माखन का चोर काना की योजना तपर भूए ही माखन में गयो तेयारो सब हाँ तो लो फिर अब खाएगो जी मेरा माखन वार्णर वाराज सबसे पहले तो आप ही लो है इसकी जीप अधिक लप लपाई वोई सबसे पहले माखन खाए स्वयम हार्थों से अपने ये बाटे पूरी तोली को माखन खिलाए बड़ा नखट है नंद किशो लो दाओ ये आपका सारा माखन जी इन सब में बाट रहु है स्वयम ना खाएगो इत्ती देर बाद ही सही अब खारवे जी मेरे हाथ का माखन प्रभू ये जो भी करते हैं उसके पीछे कोई न कोई उद्देश्य अवश्य होता है मैं ये जानने के लिए आतर हूँ कि इस माखन चोरी की लीला के माथ्यम से कौन सा संदेश देना चाहते हैं ये बस यही कि यदि कोई भक्त सच्चे रिदे से भगवान का स्मरन करे तो भगवान अवश्य आएंगे और अपने भक्तों के कर्मों को सुधारने की प्रक्रिया प्रारंब कर देंगे फिर चाहे वो भक्त जानकी हो या सावित्री प्रिश्न माखन नहीं खारे देवी ये तो अपने भक्तों के दुश्कर्मों को मिटा रहे हैं ताकि उन्हें जीवन और मृत्यू के चक्र से मुक्ति दिला सके पर प्रभू ऐसे तो सारा संसार इने माखन चोर बुलाएगा ये माखन आत्मा की तरह है और आत्मा तो सदैव से ही परमात्मा की होती है इसलिए कृष्णा जो चुरा रहे हैं वो माखन नहीं है ये तो इन गोपियों की चित हैं दिवी अब से जो भी व्यक्ति इने माखन चोर बुलाएगा वो इने प्रेम से चित चोर कहकर भी पुकारेगा सही कहा अपने प्रभु चित चोर तो है ये इन्होंने केवल गोपियों का निंग अपनी मैया का भी चित चुराया है कानहा देख लल्ला अब सामने आजा लल्ला मुझे पतो है तू खंबे के पीछे चुपोए बहार रिकार मैया ट्रूक लल्ला ठीक मतिया मैं अकेले अकेले पूजा करने जा रही हूँ बस ऐसे ही पहले अपनी मैया को सताया कर और फिर अपनी जे निर्दोस सी मुस्कान से मेरा मन मोह लिया कर और चाहिए हाँ ये तो फिर से माखन बाट रहो है इसका इतना साहस यदि यही सब करनो थो तो मुझसे आज्या क्यों नहीं ली मैं अपने हाथों से बहुत प्रेम से खिलाती पर जे तो चोरी कर रहो है इसकी आज्या ना दे सकती मैं मेरा माखन फिर्थ में सब में बाटने चलू है जो वानर मराज और तनिक ले लो सखा तो सखा ये तो वानरो में बाटने लग हूए और चाहिए नाना ननना है भाईया ने क्या कहे थी लोब बहुत भायानक राक्षश है पर काना अभी तो गले तक की गए और माखन पूरी मटके चट कर गए और माखन अभी तक गले तक की पहुचे है हाँ पूर्टा भी मेरी विना मिठी है वो संथा इसे तो मिले लो हुआ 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 वाइठीना लोब बात भयानक प्राक्षेश है जी अच्छी बात ना है काना अभी चलके यशोदा जीची को बताती हूँ पर आपी नहीं तो काई थी कि आप किसी को कछू ना बताती बल्कि प्रशंता से खिल खिल जाती जानकी के स्थान पर यदि काना ने मेरे हाथ का माखन खाय हो तो तो मैं किसी को कुछ ना बताती बल्कि प्रशंता से खिल खिल जाती मैं तो मन में सोच रही थी उसे बोल दिया था क्या सक्षी बात तो ये है मौसी यह मारे मराज पूचे थे इसलिए कल मैं इसलिए ना बेच पाई क्योंकि हाट जाने के लिए सकटी ना मिलो और आज बेचने के लिए तो माखन ही ना बचो चंता मत करो मौसी दो गुलों से भी अधिक बेगो उखे के भूट मिटाने का उन्य प्राप किया है आपने बस आप मैया को कच्छु मति बतायो वैसे भी कूके की फाईता करके मैं अच्छा कारी ही तो कर रहा था काना काना की लीला तो काना ही जाने बड़े सौभागे उसने है पाए काना जिस गड़ से माखन चुराए भूला भाला काना है माखन का चोर अरे भूला भाला काना है माखन का चोर अरे प्रूला भाला का माखन से रखकट झाल ंने बतायो माखन तो प्र अरन शौला भाला का चोर कर जायist, एक कैविड़े